अगर आप SBI बैंक के ग्राहक हैं, yono sbi में registration करना चाहते हैं तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे yono sbi में registration करना है। yono sbi में registration करने के लिए आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, यह प्रोसेस आप घर बैठे ऑनलाइन ही कर सकते हैं। yono sbi में registration करने के बाद आप अपने अकाउंट को एक्सेस कर सकते हैं। yono sbi में registration करने के बाद आप क्या-क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहले बैलेंस चेक कर सकते हैं, मनी ट्रांसफर आप yono sbi से कर सकते हैं, yono sbi में आप यूपीआई को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं, पासबुक भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद एफडी ओपन कर सकते हैं और क्लोज भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ आरडी अकाउंट भी आप ओपन कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं। इसके बाद Bill Payment कर सकते हैं, मोबाइल रिचार्ज भी कर सकते हैं, ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं, ATM card apply कर सकते हैं, चेक बुक के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लोन भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं yono sbi में registration कैसे करते हैं। तो सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है yono sbi। टाइप करने के बाद आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे इस एप्लीकेशन को। तो यहाँ पे देख सकते हैं 100 मिलियन yono sbi का डाउनलोड है। तो जैसे ही इंस्टॉल हो जाए तो इसे आप ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। इसके बाद यहाँ पे आप लोकेशन का परमिशन दे दीजिएगा। परमिशन देने के बाद दो ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने में खुलते हैं। तो पहले नंबर पे आप क्लिक कीजिएगा एग्जिस्टिंग SBI कस्टमर। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। तो अलाउ पे क्लिक कर देंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद जो आपके खाते में, जो आपके अकाउंट में मोबाइल नंबर लिंक है उसको आप सेलेक्ट कीजिएगा। सिम नंबर टू पे मेरा जो है मोबाइल नंबर लिंक है खाते में, तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे सिम नंबर टू। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद अलाउ पे हम क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आपके सिम को वेरिफिकेशन किया जाएगा, तो आपके मोबाइल नंबर पे रिचार्ज होना चाहिए अनलिमिटेड पैक वाला। इसके बाद यह पेज आएगा, तो यहाँ पे आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखते हैं। तो पहला नंबर पे आपको क्लिक करना है register for YONO with my ATM card. तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप ऑनलाइन ही yono sbi में registration कर सकते हैं। अगर आप नीचे वाले सेलेक्ट करेंगे रजिस्टर विथ अकाउंट डिटेल्स, तो आपको बैंक या ब्रांच भी जाना पड़ सकता है। तो चलिए register for YONO with my ATM card पे हम क्लिक कर देते हैं। और क्लिक करने के बाद आपके सामने में एक नया पेज खुलेगा। तो नया पेज खुलने के बाद यहाँ पे आपको जो है अकाउंट नंबर आपको देना होगा। अकाउंट नंबर देने के बाद जो आपके खाते में डेट ऑफ बर्थ है वही आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको इंटर कर देना है कैलेंडर पे क्लिक करके। अपना अकाउंट नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ देने के बाद आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा जो कि बैंक के तरफ से आएगा। ओटीपी देने के बाद आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आपके सामने में नया पेज खुलेगा, सेलेक्ट ट्रांजैक्शन राइट। तो यहाँ पे आपको व्यू भी नहीं रखना है, लिमिट भी नहीं रखना है, सिर्फ आपको फुल रखना है। तो चलिए हम यहाँ पे फुल पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे एटीएम कार्ड का डिटेल्स यहाँ पे आपको इंटर करना है। एटीएम कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट यहाँ पे आपको इंटर करना है। इंटर करने के बाद आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे और जब आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे तो आपको पूछा जाएगा आपके एटीएम का पिन। तो यहाँ पे अपना एटीएम का पिन भी यहाँ पे देना होगा। एटीएम का पिन देने के बाद आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद यहाँ पे आपको यूजर नेम पासवर्ड बनाना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको यूजर नेम रखना है। यूजर नेम में आप अपना नाम भी रख सकते हैं, उसके आगे पीछे कोई डिजिट भी दे सकते हैं। इसके बाद पासवर्ड में आपको आठ करेक्टर से लेके बीस करेक्टर तक आप पासवर्ड बना सकते हैं। पासवर्ड में आप क्या यूज करेंगे, आप कोई कैपिटल लेटर यूज करेंगे, उसके बाद स्मॉल लेटर यूज करेंगे और डिजिट भी यूज करेंगे और कोई न्यूमेरिकल भी यूज करेंगे। एग्जाम्पल के लिए हम आपको स्क्रीन में दिखा रहे हैं, इस तरह का आप फॉर्मेट के द्वारा आप पासवर्ड बना सकते हैं। तो यहाँ पे यूजर नेम देने के बाद इंटर पासवर्ड पे आप जो भी पासवर्ड रखना चाहते हैं वो पासवर्ड देने के बाद फिर से कंफर्मेशन के लिए आप दोबारा री इंटर पासवर्ड में देंगे। यूजर नेम पासवर्ड बनाने के बाद नीचे में एक बटन है कंफर्म, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। यह आपका नेट बैंकिंग का भी यूजर नेम पासवर्ड हो गया। इसके बाद यहाँ पे आपको एम पिन सेट करना है ताकि बार बार यूजर नेम पासवर्ड देके लॉगिन ना करना पड़े, इसीलिए सेट एम पिन पे आपको क्लिक कर देना है और इस पेज को थोड़ा सा ऊपर करेंगे और टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे सिक्स डिजिट का आपको एम पिन क्रिएट करना पड़ता है। तो आपके मन में जो भी सिक्स डिजिट का अंक हो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं।
हैं।
देने के बाद फिर से कंफर्मेशन के लिए आप नीचे में वही एम पिन देंगे जो आप सेट न्यू एम पिन में दे रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक कर देना है।
इसके
बैंक की तरफ से आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी इंटर कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं you successfully register, तो आप yono SBI में रजिस्टर हो चुके हैं। तो यहाँ पे लॉगिन वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप एम पिन इंटर कर देंगे और एम पिन इंटर करने के बाद आपका यहाँ पे देख सकते हैं yono SBI का होम पेज खुल जाएगा। तो यहीं से आप बैलेंस चेक कर सकते हैं, एफडी बना सकते हैं, मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जो भी मैं आपको इस वीडियो में शुरू में बताया हूं कि आप मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यूपीआई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो मेरे चैनल पे सारा वीडियो उपलब्ध है। उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके आप देख सकते हैं। दोस्तों, जिस उद्देश्य से आप इस वीडियो पे क्लिक किए हैं, अगर पूरा इन्फॉर्मेशन आपको मिला है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हमको मोटिवेशन मिलता है। और आप चाहे तो हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। और वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत।